देखिए, मंगलवार की रात और बुधवार की सुबह अजमेर के लिए बेहद बुरी रही है और बुधवार की जो सुबह है वो भी बुरी खबर के साथ शुरू हो रही है अजमेर के लिए, क्योंकि बुधवार की सुबह अजमेर के अंदर 44 नए
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9.
Corona के मरीज़ सामने आए हैं। मंगलवार की रात को 35 नए मामले एकदम से सामने आए थे और उसके बाद में जो बुधवार की सुबह जो 9 बजे की रिपोर्ट आई है उसके अंदर 44 कोरोना पॉजिटिव का आंकड़ा आया है। और ये जो आंकड़े इस वक्त आ रहे हैं, ये इसने इस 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 इलाके को मुस्लिम मोची मोहल्ला जो इलाका है अजमेर के अंदर, ये तमाम कोरोना पॉजिटिव के मामले उसी इलाके से आ रहे हैं। और इस इलाके इलाके ने जयपुर के रामगंज जैसी स्थिति अजमेर के अंदर इस जोन के अंदर कर दी है। और इसके बाद से ये अजमेर जो है वो एक तरीके से हॉट स्पॉट की ओर बढ़ता जा रहा है। इस इलाके के अंदर लगातार मामले सामने आते जा रहे हैं। सबसे पहले बिहार का जो युवक था जो छः महीने पहले ही अजमेर आया था, यहाँ पर आकर फेरी का काम करना शुरू किया था, उसकी रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई और उसके बाद जो मंगलवार शाम को देर रात जो रिपोर्ट आई है उसमें 35 मामले उसी घर और उसके आसपास के इलाकों से सामने आए। उसके बाद जब आज बुधवार सुबह नौ बजे रिपोर्ट आई है तो चवालीस नए मामले सामने आ चुके हैं। ये तमाम जो मामले आ रहे हैं ये अजमेर के आ, मुस्लिम मोची मोहल्ला जो इलाका है वहाँ से आ रहे हैं। और वहीं जो चिकित्सा विभाग से इस वक्त हमको जो जानकारी पिता प्राप्त हुई है उसके मुताबिक इस इलाके से साढ़े तीन सौ सैंपल लिए गए थे और उन साढ़े तीन सौ में से जो चवालीस नए मामले इस वक्त सामने आ चुके हैं और मंगलवार रात को पैंतीस नए मामले पॉजिटिव जो केस हैं वो सामने आ चुके हैं। और सबसे खास बात यह है कि पिछले 24 घंटे में अजमेर ज़िले में करीब 80 पॉजिटिव मरीज सामने आ चुके हैं, जिसके बाद पॉजिटिव केस का आंकड़ा बढ़कर अब अजमेर के अंदर 103 हो चुका है। अजमेर में 44 जो नए मरीज मिले हैं आज सुबह, बुधवार सुबह, उसके बाद से चिकित्सा विभाग और प्रशासनिक अमले में चिंता है और हड़कंप सा मचा हुआ है। अधिकारियों के बीच में एक बड़ा संशय का माहौल है कि आखिरकार इस जो चुनौतीपूर्ण समय है कोरोना महामारी का और कोरोना वायरस, इससे आखिरकार और कोई किसी नई रणनीति के साथ कैसे लड़ा जाए, क्योंकि जो विभाग के जो सूत्र हैं वो हमको जो जानकारी दे रहे हैं उनके मुताबिक ये जो कोरोना के नए मरीज इस वक्त सामने आए हैं, इन तमाम मरीजों के अंदर कोरोना के किसी प्रकार के कोई लक्षण नहीं है और लक्षण नहीं होने के चलते एक बड़ी चुनौती प्रशासनिक अमले के अंदर और चिकित्सा विभाग के सामने बनी हुई है कि आखिरकार जिन मरीजों के मरीजों के अंदर इस वक्त कोरोना कोरोना से संक्रमित जो लोग हो चुके हैं लेकिन उनमें किसी प्रकार के लक्षण नहीं आए हैं, तो उन लोगों को आखिरकार कैसे ट्रेस किया जाए, उनकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग किस तरीके से हो सकती है, इसको लेकर एक नई रणनीति की ज़रूरत है इस वक्त। और प्रशासनिक अमले में इसी बात को लेकर गहन चिंता और चिंतन अब शुरू हो चुका है। अजमेर में मंगलवार रात तक लगभग चौदह लाख तिरपन हज़ार नौ सौ आठ लोगों की स्क्रीनिंग हो चुकी है, जिसमें से संदिग्ध जो लोग थे वो सोलह सौ बयासी मिले थे और इन्हीं लोगों के सैंपल चिकित्सा विभाग के माध्यम से लिए गए थे। लगातार जो जहाँ जहाँ इलाकों से कोरोना पॉजिटिव मरीज आ रहे हैं उन इलाकों के आसपास का जो एक किलोमीटर का दायरा है वहाँ से सैंपल कलेक्शन का काम शुरू हो गया है। अजमेर में शुरुआती दौर में आ, बहुत शांतिपूर्ण माहौल था, किसी प्रकार से कोरोना के मरीज सामने नहीं आ रहे थे, लेकिन उसके पीछे एक बड़ी वजह भी आ, सामने आ रही थी, क्योंकि केस इतने बड़ी संख्या में नहीं थे और उसके साथ जो कोरोना के सैंपल्स और कोरोना के सिम्टम्स सिम्टम्स किसी में नहीं आ रहे थे और सैंपल का कलेक्शन उतनी तेज़ी से नहीं हो रहा था। लेकिन मुस्लिम मोची मोहल्ले से जिस तरीके से अब कोरोना के नए मामले सामने आ रहे हैं तो इसके पीछे एक बड़ी वजह यह भी है कि यहाँ पर आसपास के इलाके के अंदर स्क्रीनिंग के साथ साथ अब यहाँ पर जो कॉन्टैक्ट पर्सनस जितने भी थे, जो कोरोना संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आए हैं, उन तमाम लोगों के सैंपल लिए गए हैं। हालांकि इन तमाम कोरोना पॉजिटिव मरीजों के अंदर किसी प्रकार के लक्षण नहीं है, लेकिन चूंकि उसी इलाके से आ, कोरोना संक्रमित युवक सबसे पहले आया और उसके बाद आ, वो कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग जो की गई थी उसी के आधार पर इन लोगों के सैंपल लिए गए थे और सैंपल लेने के बाद में इन लोगों की जो रिपोर्ट है वो कोरोना पॉजिटिव आ रही है। और चुनौती जो सबसे बड़ी इस वक्त चिकित्सा विभाग और जिला प्रशासन के ऊपर बनी हुई है वो यही है कि आखिरकार अजमेर में उन लोगों को कैसे ट्रेस किया जाए, कैसे ट्रैक किया जाए जिन लोगों में फ़िलहाल इस वक्त कोरोना के कोई लक्षण नहीं है, लेकिन वो लोग कोरोना से संक्रमित हो सकते हैं। बचाव के तौर पर केवल और केवल सोशल डिस्टेंसिंग ही एकमात्र उपाय फ़िलहाल प्रशासन के सामने नज़र आ रहा है और इसी के लिए जब कोरोना के लक्षण नहीं दिखाई दे रहे हैं लेकिन फिर भी लोगों ने एहतियातन तौर पर कई दवाइयों का उपयोग लेना शुरू कर दिया था और इसीलिए सरकार ने पैरासीटामोल, बुखार और खांसी जुकाम की जो दवाइयाँ हैं उन पर बिना डॉक्टर की सलाह के, बिना पर्चे के लेने से पाबंदी भी लगाई थी। एक जो बड़ी चुनौती इस इलाके से है, जो आकलन इस वक्त MTTV INDIA की टीम विशेषज्ञों के साथ कर पा रही है, उसके मुताबिक यहाँ पर जो मुस्लिम मोची मोहल्ला इलाका है, यहाँ की दो गलियों से ये मामले सामने आए और ये दोनों ही गलियाँ बेहद संकरी गलियां हैं और संकरी गली होने के चलते यहाँ पर किसी प्रकार का सैनिटाइजर्स का जो वाहन है वो नहीं पहुँच सकता है। लगातार शहर के कई इलाकों में भगत सिंह नौजवान सेना के माध्यम से जो फायर ब्रिगेड की गाड़ी है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड की, उसके माध्यम से सैनिटाइजेशन कर रहा था, एक केमिकल का छिड़काव किया जा रहा था। लेकिन ऐसे बहुत सारे इलाके हैं जहां तक ऐसे वाहन नहीं पहुंच सकते हैं, बड़े वाहन हैं ये वहां तक नहीं पहुंच सकते हैं और उसका खामियाजा एक तरीके से आप ये देख लीजिए कि यहाँ पर भुगतना पड़ रहा है। नतीजे सभी के सामने हैं कि किसी प्रकार के नतीजे इन लोगों में नहीं आ रहे हैं, लेकिन कोरोना के लक्षण दिखाई नहीं दे रहे हैं और उसके बाद का परिणाम सबके सामने है। प्रशासन एक ही निवेदन इस वक्त तमाम शहरवासियों से कर रहा है, अपील कर रहा है कि सोशल डिस्टेंसिंग की पालना एकमात्र उपाय और बचाव और इलाज इस वक्त कोरोना महामारी के महामारी से है। कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग को ट्रेस करना बहुत चुनौतीपूर्ण काम भी बना हुआ है चिकित्सा विभाग के लिए और प्रशासन के लिए भी। इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि घर से बाहर ना निकलें लोग अपने, क्योंकि ये जो इलाका है इस इलाके से आ, इस इलाके के अंदर पतली और संकरी गलियां होने के चलते यहाँ पर उस तरीके से प्रशासन अपना आ, अपने अधिकारियों को और पुलिस जवानों को नहीं भेज पाता था। हालांकि एक दिन में एक या दो बार ज़रूर राउंड लगाया जाता था, लेकिन एक जो लगातार सोशल मीडिया पर लोग जानकारी दे रहे हैं, लोग संदेश भेज भेज के बता रहे हैं कि जो गलियां हैं उन गलियों के बाहर लोग एकजुट हो जाते हैं, एकजुट होकर वहाँ पर कुछ ना कुछ खेल को खेलते हैं और उसी का परिणाम ये है कि एक तरीके से विस्फोटक मामला सामने आया है कि कोरोना के एकदम से बुधवार सुबह 44 नए मामले आ गए हैं। खैर, इन तमाम लोगों के साथ बाकी की जो लोग हैं उनकी कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की जा रही है, पता लगाया जा रहा है कि आखिरकार कोई और भी क्या दूसरे इलाके का भी कोई पर्सन इनके संपर्क में आया है या नहीं आया है। लेकिन इस वक्त हमारी टीम एक बेहद महत्वपूर्ण मामले के ऊपर स्टोरी ग्राउंड पर कर रही है, ग्राउंड पर इस वक्त मौजूद है वो। जब तक हम इस इस सूचना को जब तक हम दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं तो उसमें एक बहुत बड़ी लापरवाही भी सामने आई है कि जो नगर निगम की ओर से इस इलाके से जो कचरा उठाया जा रहा है उस कचरे को लेकर भी अब लोगों ने सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं, क्योंकि कचरे को इन इन, इन इलाकों से जो कचरा आता है उसको एक डिपो के डिपो के पास रखा जाता है और ये डिपो गंज इलाके में लगता है और गंज इलाके से डिपो शहर के बाहर जाता है। तो अब जो कचरा इन गलियों से उठकर डिपो तक आ रहा है उसमें भी सवाल कई तरह के खड़े हो रहे हैं कि आखिरकार जब संक्रमित इलाकों से कोई कचरा आ रहा है तो डिपो क्यों रखा जा रहा है, क्या वहाँ से किसी प्रकार का कोरोना का संक्रमण फैलने का डर नहीं है? तो इसको लेकर लगातार अब लोग आ, सवाल उठा रहे हैं, कई तरीके के प्रशासनिक अमलों के ऊपर सवाल कर रहे हैं। हम लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि इसकी जो जानकारी है वो प्रशासनिक अमले तक पहुंचाएं और उसके साथ चिकित्सा विभाग को भी इस बारे में जानकारी दे पाएँ, जिससे कि चिकित्सा विभाग जो गाइडलाइन है वो प्रशासनिक अमले को दे पाए और बता पाए कि वाकई जो कचरे डिपो है वहाँ से संक्रमण फैलने की उम्मीद है या नहीं है, या फिर उसके लिए क्या एहतियात और बचाव करने बचाव करने हैं। खैर, प्रशासन बैठकों का दौर अब शुरू कर चुका है और अब आज जो है बहुत सख्त फैसले हो सकता है कि अजमेर में इस इलाके को लेकर आ जाए। लेकिन जो जैसे ही मंगलवार शाम को मामले सामने आए हैं उसके बाद से पुलिस ने महाकर्फ्यू एक तरीके से यहाँ पर लगा दिया है। यहाँ के एक किलोमीटर के दायरे में किसी की भी आवाजाही किसी प्रकार से नहीं हो सकती और जितने भी तमाम लोगों के पास बने हुए थे उन तमाम पासों को निरस्त कर दिया गया है। और साथ में जितनी भी दुकान, जैसे कि दूध की जो दुकान थी, सब्जी की जो दुकान थी, वो तमाम दुकानें यहाँ पर बंद कर दी गई है। लेकिन प्रशासनिक अमले के माध्यम से प्रशासनिक व्यवस्था जो होगी उसी व्यवस्था के ज़रिए यहाँ पर सब्जी और दूध की व्यवस्था पहुँचाई जाएगी। खैर, आगे की तमाम जानकारी हम आप तक उपलब्ध कराते रहेंगे, लेकिन MTTV India आप तमाम दर्शकों से और शहरवासियों से ये अपील करता है कि सोशल डिस्टेंसिंग की पालना ही एकमात्र कोरोना वायरस से इस वक्त बचाव है।